जैसे कि आप सभी को याद होगा कि इसके पहले वाले एपिसोड में हम सब लोग मिलके बाहर घूमने जाते हैं, पर फिर अचानक हमारी गाड़ी के चारों टायर पंचर हो जाते हैं, क्योंकि वहां पर कुछ गुंडों ने कांच के टुकड़े रखे थे ताकि वो आने जाने वाले लोगों को लूट सके। उसके बाद हम गुंडों को मजा चखाते हैं और देखते ही देखते रात हो जाती है और हम लोग वहीं पर फंस जाते हैं, क्योंकि कोई मैकेनिक आने के लिए तैयार ही नहीं था। उसके बाद मिंचन को सुसु आता है और वो अचानक से देखता है एक डांसिंग लेडी जो कि बहुत अजीब सा डांस कर रही थी, इसलिए वो हम सबको भी वहां पर बुला लेता है। फिर shinchan और मिंचन उसके जैसा ही डांस करके उसे चिढ़ाते हैं, जिसकी वजह से वो गुस्सा हो जाती है और हमारे पीछे आ जाती है और फिर वो अचानक से गायब भी हो जाती है। फिर हम लोग सुबह होने का वेट करते हैं और मैं एक बाइक वाले को रोक के उसके साथ चला जाता हूँ ताकि शहर से किसी मैकेनिक को ला सकूं। और कितना दूर है भाई साहब?
अरे ज्यादा दूर को नहीं, ये आ गया। ये शहर का सबसे बड़ा गैरेज है, यहाँ पर बहुत महंगी महंगी गाड़ियाँ रिपेयर होती है। तुम्हारा काम यहाँ पर हो जाएगा। चल अब मैं चल रहा हूँ छोरे।
Thank you, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे कोई बात ना, आ तो मारो फर्श तो।
चलो गाइस वो तो चला गया है। वैसे बोल तो सही रहा था, ये गैरेज काफी बड़ा है। ओ भाई साहब इतनी महंगी महंगी गाड़ियां, जरा देखो तो सही। मुझे लगता है ये बहुत ज्यादा महंगा होगा क्योंकि गाड़ियां तो एक से एक दिख ही रही है। यहाँ पर बाकी बहुत सारी एक्सेसरीज है। ओ हो हो हो, जरा यहाँ तो देखो, क्या कुछ नहीं है यार। अब जल्दी से जाके यहाँ के ओनर से बात कर लेते हैं। मुझे लगता है इसी के अंदर होगा। कहा है ये रहा। सर दरअसल शहर के बाहर एक छोटा सा गांव है ना, वहां पर मेरी गाड़ी पंचर हो गई है और मुझे कोई मैकेनिक मिल नहीं रहा था, इसलिए मैं एक जन के साथ यहाँ पर आ गया हूँ। क्या आप किसी बंदे को टायर के साथ मेरे साथ भेज सकते हो?
अरे हाँ हाँ सर, क्यों नहीं, आप पहली बार हमारे यहाँ पर आए हो, हम आपकी खातिरदारी जरूर करेंगे। आपके गाड़ी का मॉडल और आपको किस कंपनी के टायर चाहिए ये हमें बता देना। रुको मैं अपने आदमी को बुलाता हूँ। अरे रमेश यहाँ पर आ।
अरे बाप रे, अभी कौन आ गया होगा? एक तो इतना काम है, ऊपर से बॉस बार बार बुलाते रहते हैं। जी बॉस बोलिए, क्या काम है?
तुम्हें इनके साथ जाना होगा।
किनके साथ? इनके साथ? हाँ सर बताइए क्या हो गया है?
अरे मेरे गाड़ी के टायर पंचर हो गए, बस मेरे साथ चलना है और टायर चेंज करना है। गाइस यार वो बंदा गया है टायर लेने। एक मिनट, अबे ये क्या मजाक है, ये तो बिल्कुल उस लेडी जैसे ही डांस कर रहा है।
तुम लोग मुझे परेशान करके नहीं भाग सकते, मैं हमेशा तुम्हारा पीछा करूंगी।
गाइस ये तो बिल्कुल वैसी आवाज है, यहाँ से निकलते जल्दी जल्दी। पर यार टायर के बिना तो जा नहीं सकता। एक मिनट, ये तो यहीं पर खड़ा है, इसने गाड़ी में टायर डाल दिए। अ- अरे दोस्त एक बात बता, तुम्हारे जो ओनर है उन्होंने कभी चुड़ैल वुड़ैल देखी थी क्या?
अरे नहीं नहीं, आप पागल हो गए हो क्या? इतने पढ़े लिखे होकर ऐसे भूत प्रेतों की बातों पर विश्वास करते हो? ये सब छोड़ो, चलते हैं, वैसे मुझे काफी देर हो रही है।
अच्छा ठीक है गाइस यार फटाफट निकलते हैं। पता नहीं ये सब मेरी आंखों का वहम है या मैं सच्ची में देख रहा हूँ, क्योंकि वो आदमी बिल्कुल वैसा ही नाच रहा था जैसा वो लेडी नाच रही थी। या तो फिर ये कोई कोइंसिडेंस है। अब यार ये जो कुछ भी हो, मुझे बस फटाफट पहुंचना है वहां पर, टायर चेंज करने हैं और गाड़ी लेके निकलना है। हम लोग शहर के बाहर तो निकलने वाले हैं, कुछ ही देर में शायद वहां पर पहुंच जाएंगे।
सर वैसे एक बात बताइए, आपके गाड़ी के टायर पंचर हुए कैसे?
अरे यार ये सब मत पूछ, देख वो रही सामने गाड़ी, खुद ही जाके चेक कर ले।
अच्छा ठीक है, चलो मैं चेक कर लेता हूँ। अरे बाप रे, इसके तो चारों टायर ही गए हैं, सबके सब चेंज करने पड़ेंगे। आप यहीं पर रुको, मैं एक बार पूरी गाड़ी चेक कर लेता हूँ, फिर इसके टायर चेंज कर देता हूँ। सर इसमें तो बहुत टाइम जाएगा, आपको पेशेंट रखना होगा।
गाइस यार ये अभी चारों टायर चेंज करेगा। अबे यार इसके चक्कर में तो मैं भूल ही गया, shinchan चॉपर मिंचन कहाँ पर है? मैंने उनको कहा था कि यहाँ से हिलना मत, मुझे पता ही था वो लोग मेरी बात नहीं मानेंगे। shinchan!
अरे फ्रैंकलिन भैया चिल्ला क्यों रही हो? हम लोग यहीं पर है। दरअसल हमें बहुत तेज भूख लगी थी ना, इसलिए हम लोग उस होटल में खाना खाने गए थे, पर हमारे पास देने को पैसे ही नहीं थे, इसलिए हम लोग वहाँ से भाग के आ गए। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, shinchan भैया एकदम सही बोल रही है, वहाँ का खाना भी बहुत मस्त था। मैं तो बोलता हूँ आप भी जाके खा लो।
अरे नहीं यार मुझे कोई भूख वूख नहीं है अभी, फिलहाल मेरा दिमाग खराब है। जैसे ये गाड़ी ठीक होगी ना सीधा इसको लेके घर पर जाएंगे। अब मुझे कहीं घूमने नहीं जाना है, इससे अच्छा तो उस दिन तेरी स्कूल चालू ही होती।
चलो फाइनली काम हो गया। सर ये लो आपके चारों टायर ठीक हो चुके हैं, अब जल्दी से मुझे मेरा पैसा दो, मुझे लेट हो रहा है।
अच्छा ठीक है मैं दे दूंगा, एक बार पहले गाड़ी देख लेते हैं गाइस चारों बाजू से। यहाँ से तो ठीक है, चलो ये दोनों टायर भी बराबर ही लग रहे हैं, मुझे लगता है इसने एकदम अच्छे से ही काम किया है। अब हमारी गाड़ी एकदम टकाटक हो गई है, इसे लेके हम लोग निकल सकते हैं। हाँ तो दोस्त बता तेरा कितना चार्ज है?
हे, हे बच्चे लोग रुक जाओ वहीं पर, वहां से भागना मत। तुम शरारती लोग यहाँ पर हो, एक तो मेरी होटल का खाना फ्री में खाया और भागते भागते इतनी चीजें तोड़ दी। तुम लोगों को मैं छोड़ूंगा नहीं, मुझे मेरे पैसे चाहिए।
अरे अरे भाई साहब रुक जाओ, क्या हो गया? क्या किया इन लोगों ने?
इन्होंने मेरा बहुत नुकसान करवाया है और फ्री में खाना खाया है, मुझे मेरे पैसे दो।
अच्छा ठीक है रुक जाओ, पहले गाइस इनको दे देते हैं, ये लो आपके पैसे। अब दे देते हैं गाइस इस शेफ को। shinchan चॉप यार तुम दोनों ने मेरा जीना हराम कर दिया है, और मिंचन तुम भी। चलो गाइस सबको पैसे दे दिए और सब लोग चले भी गए। अब हम लोग को भी देरी नहीं करनी चाहिए। आ जाओ सब लोग जल्दी से बैठ जाओ।
अरे shinchan भैया मैं आगे बैठूंगा। अरे मिंचन मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है आगे बस मैं ही बैठता हूँ। अरे नहीं नहीं मैं बैठूंगा। अरे यार ये क्या बात हो गई, मैंने दरवाजा खोला था और मिंचन आगे बैठ गया।
अरे यार चुपचाप बैठो, मेरा दिमाग खराब मत करो।
अरे फ्रैंकलिन भैया इतना भड़क क्यों रही हो? अरे गुस्सा यहीं पर थूक दो।
अरे shinchan यार एक चीज तो तुझे बताना ही भूल गया, मैं जिस गराज में गया था ना मैकेनिक लेने के लिए, वहां का जो ओनर था ना अचानक से बिल्कुल वैसे ही डांस करने लगा जैसा वो लेडी कर रही थी।
अरे आपके बोलने का मतलब क्या है, वो चुड़ैल के जैसा डांस?
अरे डांस तो वैसा कर ही रहा था, उसमें से आवाजें भी वैसी आ रही थी, और वो मुझे बोल रहा था कि तूने मुझे परेशान किया है, मैं तुम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ूंगी।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज ऐसी बात मत करो, मुझे बहुत डर लगता है।
हाँ फ्रैंकलिन भैया shinchan एकदम सही बोल रहा है, हम कुछ और बात करते हैं ना, एक काम करते हैं अंताक्षरी खेलते हैं।
अबे चुप यार, मेरा बिल्कुल मन नहीं है गाना गाने का। गाइस यार फाइनली घर देख के इतनी खुशी हो रही है ना। गाड़ी को यहाँ पर पार्क करते हैं और उतरते हैं। आ जाओ सब लोग बाहर, जल्दी से जाते हैं यार घर के अंदर। अब सब लोग मेरी बात सुनो, आज हम सब लोग साथ में सोएंगे। किसी को भी रात को सुसु पॉटी कुछ भी आए वो मुझे बताए बगैर नहीं जाएगा, मैं उसके साथ चलूंगा, क्योंकि जैसे उस चुड़ैल ने कहा है ना, अब मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है, वो सच्ची में हमारा पीछा कर सकती है। गाइस यार कुछ समझ नहीं आ रहा आगे क्या होगा। चलो अब सोने चलते हैं। देखो तो सही गाइस, पूरे दिन परेशान होके और परेशान करके कितने आराम से सो रहे हैं। और यहाँ पर चौबीस हो गया, अब हम भी जाके कपड़े चेंज कर लेते हैं और जाके सो जाते हैं। वैसे भी बहुत ज्यादा गंदे हो गए ये।
अरे यार मुझे बहुत जोर से सुसु आया ही। shinchan भैया तो पहले ही चली गई। मैं काम करता हूँ, मैं भी जल्दी करके आ जाता हूँ। वो वहाँ पर पहले से तो मुझे डर भी नहीं लगेगा। जल्दी जल्दी जाता हूँ।
यहाँ पर आओ बच्चे।
अरे बाप रे, ये कैसी आवाज थी?
मेरे पास आओ, मैं तुम्हारी दोस्त बनना चाहती हूँ।
अरे वाह, मेरा कोई दोस्त बनना चाहता है, जल्दी से जाता हूँ। पता नहीं कौन होगा, आवाज तो यहीं से आ रही थी। कौन है मेरे सामने आओ। अरे बाप रे, ये तो वही चुड़ैल है ना जो वहाँ पर नाच रही थी। अरे आंटी हमें माफ कर दो, हमने जानबूझकर नहीं किया था, हमें तो लगा आप डांस कर रही है तो हम भी डांस करने आ गई।
नहीं नहीं कोई बात नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगी, पर क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे और मेरे साथ चलोगे?
अरे बाप रे, यह तो कुछ गड़बड़ लग रही है। अरे नहीं नहीं, मुझे कहीं पर नहीं आना।
चलो गाइस कपड़े चेंज कर लिए। एक मिनट, shinchan और मिंचन दोनों जन कहाँ पर है? अबे यार इन दोनों को बोला था कहीं भी जाओगे तो मुझे बता के जाना। shinchan, मिंचन।
अरे क्या हो गया फ्रैंकलिन भैया, इतना क्यों चिल्ला रही हो?
तू कहाँ गया था?
अरे वो तो मुझे बहुत जोर से सुसु आया था और आप कहीं पर दिखाई नहीं दे रहे थे, इसलिए मुझे जाना पड़ा।
तो मिंचन कहाँ पर है?
अरे वो तो मुझे नहीं पता।
अरे यार जल्दी जल्दी चल मेरे पीछे, मिंचन गायब हो गया है। मिंचन गाइस यार कहाँ जा सकता है मिंचन? अबे यार ये तो वही लेडी है, ये यहाँ तक पहुंच गई है। तुम उस बच्चे से दूर रहो, हिम्मत है तो मुझसे बात कर। एक मिनट गाइस कहाँ गई वो? अरे यार अभी तो यहीं पर थी। और ये क्या, मिंचन उस डांसिंग लेडी जैसा डांस क्यों कर रहा है? अबे यार ये सब चल क्या रहा है, इसे क्या हो गया है? गाइस यार मेरे समझ में तो नहीं आ रहा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो बेहोश हो गया है, पता नहीं क्या हो गया मेरे भाई को।
गाइस यार मुझे समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, पर हमें इसे जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल लेके जाना होगा। चलो गाइस मिंचान को तो गाड़ी में डाल दिया है, shinchan अभी चले।
अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मेरी एक गलती की वजह से मिंचान के साथ क्या क्या हो गया।
जाओ जाओ, कहीं पर भी जाओगे मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगी। तुम लोगों ने मुझे डिस्टर्ब किया था, मेरी तपस्या भंग की थी, अब मैं तुम्हारा जीना हराम कर दूंगी।
चलो गाइस यार अब जल्दी से चलते हैं, shinchan आजा।
अच्छा ठीक है फ्रैंकलिन भैया, पर गाड़ी आराम से चलाना क्योंकि मुझे तो रोना आ रहा है।
अरे नहीं shinchan प्लीज रोना मत, तुम्हें देख के मैं भी रो दूंगा, हमारा मिंचन ठीक हो जाएगा। अरे यार इतनी चिंता मत करो, मुझे लगता है कि ये उस चुड़ैल के काबू में है। एक बार हम लोग तो भी डॉक्टर को बता देते हैं, इसे तो हम लोग कैसे भी करके ठीक करके ही रहेंगे।
अरे काश के हमारा मिंचन जल्दी से ठीक हो जाए, कितना हंसता खेलता बच्चा था।
अब यार अब मुझे तेरे स्कूल पर गुस्सा आ रहा है, अगर उस दिन लाइट नहीं गई होती और स्कूल चालू होता तो आज ये सब होता ही नहीं।
अरे हाँ ये बात तो आपने एकदम सही कही।
कोई बात नहीं shinchan, हम लोग कुछ ना कुछ करके ये सब ठीक कर ही लेंगे।
अरे फ्रैंकलिन भैया आगे देखो।
आगे कहाँ आ गया? अबे नहीं, एक मिनट गाइस, जो अचानक से अभी सामने आई थी, कहीं ये वही चुड़ैल तो नहीं थी? बिल्कुल वैसी दिख रही थी। इसका मतलब ये अभी भी हमारा पीछा कर रही है। एक मुसीबत से तो बाहर निकले नहीं है अभी तक हम लोग। गाइस यार इसने बहुत कुछ कर दिया है। पहले तो खाली दिखती थी, अब पता नहीं मिंचन के साथ क्या कर दिया। देखो हम लोग हॉस्पिटल तो पहुंच गए, पर अगर आपको जानना है कि इसके आगे क्या होता है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और नीचे कमेंट कर दो पार्ट थ्री, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। उसी के साथ हमें FOLLOW कर लेना Instagram पर, और हमारे एक दोस्त के नए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, जहां पर आपको बहुत सारे गेम्स की लाइव स्ट्रीम देखने मिलेगी और वो हमारे डूड फैमिली का हिस्सा है। तो जल्दी से जाओ, देरी किस बात की। मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।